नमस्कार, स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं रंजना सिंह राठौड़। तीस जून वो तारीख जब एक बार फिर से बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए भक्तों का सैलाब उमड़ेगा। एक बार फिर बम बम भोले के नारों के साथ पवित्र अमरनाथ यात्रा की शुरुआत होगी और बाबा के दरबार में एक बार फिर से भक्तों का मेला लगेगा। लगभग तीन दिन के बाद पवित्र अमरनाथ यात्रा का शुभारंभ किया जाएगा। ऐसे में इस साल कैसी होगी अमरनाथ यात्रा की तैयारियां, इस रिपोर्ट में देखिए।
तीस जून को शुरू होने वाली अमरनाथ यात्रा को लेकर तैयारियां पूरी हो चुकी हैं।
गुरुवार से शुरू होने वाली इस साल की अमरनाथ यात्रा के लिए सभी तरह की तैयारियां पूरी हो गई हैं। अब की बार दस लाख अमरनाथ यात्रियों की यात्रा में शामिल होने की उम्मीद जताई जा रही है और उसी व्यापक तरीके से अमरनाथ यात्रा के लिए तैयारियां भी है।
दो साल के बाद अब की बार दोबारा अमरनाथ यात्रा शुरू हो रही है। कोविड के चलते पिछले दो सालों में यात्रा नहीं हो पाई थी। यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए अब की बार शेषनाग के रास्ते पर एनडीआरएफ की आठ टीमें यात्रा में लगाई गई हैं। ये इलाका दुर्गम है। करीब तेरह हजार से पंद्रह हजार की ऊंचाई पर श्रद्धालुओं को चढ़ना पड़ता है, इसलिए कोई दुर्घटना ना हो और वक्त पर रेस्क्यू हो सके, इसलिए एनडीआरएफ की आठ टीमों को यहां लगाया गया है।
तो हमने एनडीआरएफ की तरफ से अपनी पूरी तैयारी की है कि कोई भी हादसा ना हो पाए और यात्रा जो है हादसा फ्री हो। किसी भी तरह की कोई प्राकृतिक आपदा आती है तो हम अपना बेस्ट वो करेंगे कि कोई भी हमारा जो है रेस्क्यूअर जो है ना इस उसमें ना फंस पाए।
महिला श्रद्धालुओं को ध्यान में रखते हुए एनडीआरएफ की टीमों में खास तौर पर महिलाओं को भी तैनात किया गया है।
हमारा फोकस होता है कि फीमेल को हम रेस्क्यू करें और since we are going to high station, so यहाँ पे मेनली मेडिकल कंडीशन ज़्यादा आते हैं, like lack of oxygen and all, so that according to conditions हम उनको रेस्क्यू कर सकें।
सुरक्षा के लिहाज से यहाँ जम्मू कश्मीर पुलिस भी पूरी तरह तैयार है। वो हर गतिविधि पर नजर बनाए हुए है। जम्मू के कठुआ में पुलिस टीमें जगह जगह तैनात है। चप्पे चप्पे पर पुलिस की नजर है। हर आने जाने वाली गाड़ी की यहाँ तलाशी ली जा रही है।
Security की पूरी इंतजाम कर ली गई है। अमरनाथ यात्रा के पहले हमें सफिशिएंट मात्रा में सिक्योरिटी फोर्सेस उपलब्ध कराए गए हैं और डिप्लॉयमेंट भी हो गई है, ड्राई रन भी हो गया है और हमने अपने सारे एस एस पीज़ के को कह दिया है कि ये अपनी तरफ से जो है हंड्रेड परसेंट या जितनी भी कोशिश की जा सकती है वो करें और अमरनाथ यात्रा को पीसफुल हम गुजारें।
यात्रियों की सेवा के लिए पुलिस टीम, मेडिकल टीम, सेवा दल, लंगर टीम सब तैयार हैं। बेड तैयार हैं, टेंट रेडी है, साफ सफाई पर जोर दिया जा रहा है। कुल मिलाकर सब कुछ प्लानिंग के मुताबिक हो रहा है। नुनवान बेस कैंप में भी पहलगाम के साइड से की जाने वाली सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। दो साल बाद होने जा रही इस यात्रा को लेकर सब में उत्साह है और सब चाहते हैं कि यात्रियों को किसी भी तरह की दिक्कतें न हो, इसलिए मेडिकल टीम ने भी अपनी ओर से पुख्ता इंतजाम किए हैं।
अच्छी तरीके से इस एरिया को डोमिनेट किया गया है और सिक्योरिटी के जितने भी मेजर्स होते हैं और जितने भी प्रिकॉशंस होते हैं वो सब लिए गए हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि यात्री जितने भी आएंगे उनको किसी किस्म की असुविधा या परेशानी जो है यहाँ पे लखनपुर में एंट्री पॉइंट पे नहीं होगी।
बालटाल और पहलगाम में भी सत्तर बेड वाला सभी सुविधाओं से लैस डी आर डी ओ अस्पताल तैयार है, जिसका उद्घाटन खुद एल जी मनोज सिन्हा ने किया। तैयारियों की समीक्षा के लिए एल जी ने यहां एक बैठक भी की। साथ ही उन्होंने बालटाल और पहलगाम के ट्रैवल रूट का भी निरीक्षण किया। जम्मू के भगवती नगर बेस कैंप यात्री निवास में भी यात्रियों की सुविधा के लिए तैयारियां अपने आखिरी पड़ाव पर हैं। हर तरह की व्यवस्था को यहां पुख्ता करने पर जोर दिया जा रहा है ताकि यात्रियों को कोई असुविधा न हो। इस बार अमरनाथ यात्रा में ज्यादा श्रद्धालुओं के शामिल होने की संभावना है, इसलिए तैयारियां भी उसी हिसाब से की गई हैं ताकि यात्री शांतिपूर्वक अपनी इस पवित्र यात्रा को अंजाम दे सके। अशरफ वानी के साथ bureau report, good news today.
अब जबकि पवित्र अमरनाथ यात्रा की शुरुआत होने में महज चंद दिन बचे हुए हैं, ऐसे में भक्त बेहद उत्साहित हैं। हर कोई जल्द से जल्द बाबा बर्फानी के दर्शन कर लेना चाहता है। लेकिन आपको जानकर यह हैरानी होगी कि जो पवित्र अमरनाथ गुफा हिंदुओं के आस्था के केंद्र में से एक है, उसकी खोज एक मुस्लिम चरवाहे ने की थी। क्या है अमरनाथ यात्रा से जुड़ी ये पूरी कहानी और उसकी सच्चाई, इस रिपोर्ट में देखिए।
Amarnath Yatra भले ही हिंदुओं की तीर्थ यात्रा हो, लेकिन इस यात्रा से एक मुसलमान परिवार पुराने समय से ही जुड़ा हुआ है। कुछ साल तक तो ये मुस्लिम परिवार हिंदू श्रद्धालुओं को पवित्र अमरनाथ गुफा के दर्शन भी कराता था। पवित्र गुफा में बाकायदा पूजा पाठ भी कराता था, भक्तों को तिलक भी लगाता था और प्रसाद भी बांटता था।
देश और दुनिया में बहुत कम लोगों को ये जानकारी होगी कि अमरनाथ गुफा की खोज एक मुस्लिम जो चरवाहा है उसने की थी। बूटा मलिक उसका नाम था और अठारह सौ के आसपास अठारह अठारहवीं सदी में जो है वो अपने भेड़ बकरे चराने के लिए अमरनाथ गुफा के रास्ते में उन पहाड़ों में घूम रहा था।
बाबा अमरनाथ आराध्य तो हिंदुओं के हैं, लेकिन उन पर इस मुस्लिम परिवार की आस्था किसी हिंदू से कम नहीं है। अमरनाथ गुफा को करीब दो सौ साल पहले खोजा गया था और इसे खोजने का श्रेय एक मुस्लिम चरवाहे बूटा मलिक को दिया जाता है। परिवार के मुताबिक एक संत कोयले से भरी बोरी बूटा मलिक नाम के चरवाहे को देता है, लेकिन जब वो घर जाकर बोरी खोलता है तो उसमें सोने के सिक्के मिलते हैं। चरवाहा ये देख चौंक जाता है और संत को धन्यवाद देने के लिए वापस पहाड़ पर पहुंचता है, लेकिन उसे वहां वो संत नहीं मिलते हैं। उनकी जगह उसे गुफा और बर्फ का शिवलिंग मिलता है।
एक्चुअली जो बूटा मलिक था, he was shepherd, वो वहाँ भेड़ बकरियां चराने के लिए अमरनाथ गए थे इतने हाई अल्टीट्यूड में। तो वहाँ इनको एक साधु मिला है, तो उन हाँ मिला था, साधु मिला था, तो उनके साथ उनको बाई फेस बात हुई है। तो जब इनको बूटा मलिक को सर्दी लगी तो उन्हें इनको एक कांगड़ी दी कश्मीरी में, तो उसमें कोयला होता है। तो जब ये घर में वहाँ पहुंच गया तो वो ये गोल्डन में तब्दील हो गई थी। तो उसके साथ साथ एक साधु का जत्था बूटा शंकर भगवान को ढूंढ रहे थे। तो उन्होंने बोला, बूटा मलिक ने उनको बोला मैं उनको आपका रास्ता दिखाऊंगा। तो जब वो होली के पहुंच गए तो वहाँ एक अमर कथा चल रही थी, वहाँ साधु मौजूद नहीं थे और वहाँ कबूतर की एक जोड़ी थी, एक शिवलिंगम बना था चौदह फीट का और एक माता पार्वती और गणेश जी।
इसका जिक्र अमरनाथ श्राइन बोर्ड की वेबसाइट पर भी है। वेबसाइट पर डिस्कवरी ऑफ होली केव नाम से जो किस्सा लिखा गया है उसमें चरवाहे बूटा मलिक की कहानी और अमरनाथ गुफा की खोज के बारे में बताया गया है। आज बूटा मलिक की सातवीं पीढ़ी पहलगाम के इस बटकोट नाम के गांव में रहती है, जिसका नाम भी बूटा मलिक के नाम पर ही रखा गया है।
जिस गांव को बूटा मलिक के नाम से ही बटकोट गांव का नाम रखा गया, जो कि Buta Malik founder of Holy के थे, जिन्होंने साक्षात दर्शन शंकर भगवान से किया है।
हालांकि बूटा मलिक के वंशजों की भूमिका दो हज़ार दो तक ही चल सकी, क्योंकि दो हज़ार दो में अमरनाथ श्राइन बोर्ड का गठन हो गया, जिसके बाद बूटा मलिक के परिवार वालों की भूमिका औपचारिक तौर पर खत्म हो गई।
आज तक इस गुफा की देखरेख पूजा पाठ पंडित भाई को मिलकर और ये दुपेंद्र गिरी जो महंत छड़ी मुबारक के और हम ही करते हैं। वहां से रोड्स जो बनाते थे, पाथ्स बनाते। अब दो हज़ार दो में वन थर्ड मेजॉरिटी से श्राइन अमरनाथ श्राइन बोर्ड तश्कील हुआ है।
बूटा मलिक ने जब इस गुफा का पता लगाया था तब कुछ ही श्रद्धालु बाबा बर्फानी का दर्शन कर पाते थे, लेकिन अब यहाँ पर आस्था का सैलाब उमड़ता है।
Amarnath गुफा की खोज निकालने वाला बूटा मलिक इसी गांव में रहता था। जब वो जिंदा था तब इसमें मात्र इस गांव में एक या दो घर थे, लेकिन अब ये बहुत बड़ा गांव बन गया है जहां पर सैकड़ों की तादाद में परिवार भी रहते हैं और घर भी हैं। लेकिन बूटा मलिक के वंशज अभी भी इसी गांव में बटकोट में ही रहते हैं। यहां तक कि ये जो पीछे पूरा मोहल्ला है ये बूटा मलिक के ही नाम से इसकी पहचान है और उनके ही वंशज इस गांव में रहते हैं। अभी भी कुछ जो बुजुर्ग लोग हैं उस इन इस परिवार में, वो अभी भी अमरनाथ यात्रा की तैयारियों के लिए उसी तरह जोश में होते हैं जिस तरह दशकों पहले और सदियों पहले ये परिवार रहता था। रूफ अहमद के साथ अशरफ वानी, good news today के लिए बटकूट गांव से।
अगर आप भी इस साल अमरनाथ यात्रा पर जा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि इस खबर में हम अमरनाथ श्राइन बोर्ड की तरफ से खाने की चीजों को लेकर जो गाइडलाइंस जारी की गई है उसके बारे में बता रहे हैं। श्राइन बोर्ड ने खाने की कुछ चीजों पर पाबंदी लगा दी है। कौन कौन सी ये चीजें हैं, सूची क्या कुछ तैयार की गई है, इस रिपोर्ट में देखिए।
दो साल के बाद इस साल अमरनाथ यात्रा होने जा रही है। बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए उनके श्रद्धालु बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन यात्रा के आगाज से पहले ही श्रद्धालुओं के खाने पीने को लेकर एक बड़ी खबर आई है। दरअसल खाने की कुछ चीजों पर पाबंदियां लगा दी गई हैं। इस बरस बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए जाने वाले श्रद्धालुओं को तला भुना खाना, जंक फूड, समोसे वगैरह पर पाबंदी लगा दी गई है। श्राइन बोर्ड ने इन चीजों पर पाबंदी लगाई है। जी हां, अमरनाथ यात्रा के दौरान लंगरों में fried food, junk food, sweet dish, chips, समोसे जैसी चीजें नहीं मिलेगी। ऐसी दर्जनों चीजें बैन कर दी गई हैं। श्राइन बोर्ड ने सभी लंगर कमेटियों को खत लिखा है कि यात्रियों को हरी सब्जियां, सलाद, मक्के की रोटी, सादी दाल, लो फैट दूध और दही जैसी पौष्टिक चीजें ही दी जाएं।
सर्कुलर निकाला है श्राइन बोर्ड ने, इसका हम समर्थन करते हैं, क्योंकि हम लोग खुद यात्रियों को हेल्दी फूड, स्प्राउट्स वगैरह, ग्रीन सब्जियां वगैरह ये सब प्रोवाइड करते हैं। ये आज से नहीं, पिछले आठ सालों से। और इस बार हम समर्थन करते हैं श्राइन बोर्ड का कि हम लोग पूरी कोशिश करेंगे, पूरी कोशिश क्या, पूरी जी जान से यात्रियों को हेल्दी फूड और जंक फूड से बिल्कुल दूर रहेंगे।
श्राइन बोर्ड ने यह फैसला स्वास्थ्य विशेषज्ञों की राय पर लिया है ताकि हेल्दी फूड से यात्रियों की सेहत ठीक रहे, उनका एनर्जी लेवल ठीक रहे और उनको यात्रा के दौरान परेशानी न हो।
Junk food सेहत के लिए भी अच्छा नहीं है, यात्रियों को नहीं खाना चाहिए क्योंकि यात्रा करने में दिक्कतें आती हैं। हेल्दी फूड लेना चाहिए उन्हें, जिससे यात्रा करने में उन्हें दिक्कत ना आए।
श्राइन बोर्ड के इस फैसले को लेकर लोग भी खुश हैं। उन्हें लगता है फैसला स्वास्थ्य की दृष्टि से लिया गया है तो अच्छा ही है। यूं तो यात्रा के दौरान मांसाहार, शराब, तंबाकू और गुटखा पर पाबंदी रहती ही है, लेकिन इस बार समोसा, पकोड़ा, पुलाव, फ्राइड राइस, पूरी, भटूरा, पिज्जा, बर्गर, तले पराठे, डोसा, तली हुई रोटी, ब्रेड बटर, अचार, चटनी, पापड़, नूडल्स, कोल्ड ड्रिंक, हलवा, जलेबी, चिप्स, मट्ठी, नमकीन, मिक्सचर और किसी भी तरह की डीप फ्राइड चीजें नहीं मिलेंगी। देश भर से एक सौ बीस समाज सेवी संस्थाएं यात्रा मार्ग पर लंगर लगाने वाली हैं। ऐसे में श्रद्धालुओं के स्वास्थ्य के मद्देनजर अब लंगरों से श्रद्धालुओं को अनहेल्दी फूड नहीं देने और हेल्दी फूड देने की बात कही जा रही है। Amarnath Yatra तीस जून को शुरू हो रही है और ग्यारह अगस्त तक चलेगी। माना जा रहा है कि इस बार करीब दस लाख श्रद्धालुओं के आने की संभावना है। इसी के चलते यात्रा के दौरान सुरक्षा व्यवस्था के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। Ashraf Wani, Good News Today.
कहा जाता है कि अमरनाथ धाम की दिव्य गुफा ही वो जगह है जहां मां पार्वती ने भोलेनाथ से उनके अमर होने का रहस्य जाना था। देवी पार्वती के कहने पर भगवान शंकर अमरता का रहस्य बताने को तो तैयार हो गए, लेकिन वो रहस्य को एक ऐसी जगह पर बताना चाहते थे जहां पर कोई भी जीवित प्राणी उनकी अमरता की जो कहानी है उसको सुन न ले, और इसीलिए वो मां पार्वती को लेकर अमरनाथ गुफा आए। पौराणिक इतिहास में तमाम कहानियों का जिक्र मिलता है कि कैसे उन्होंने गुफा तक पहुंचने से पहले रास्ते में नंदी बैल को पहलगाम में छोड़ दिया। उसके बाद अपनी जटाओं से चंद्रमा को चंदनवाड़ी पर उतारा, शेषनाग झील में सांपों को छोड़ा और अपने पुत्र भगवान गणेश को महागुण पर्वत पर छोड़ा और फिर पंचतरणी पर अपने पांचों तत्वों को त्यागा। लेकिन फिर भी उस रोज गुफा के नजदीक दो जीव रह गए थे और उन्होंने भगवान शिव से अमरता की कहानी को सुन ही लिया।
दूर तक फैली बर्फ की चादर और उसके बीच प्रकट हो चुके हैं बाबा बर्फानी। भक्तों को बाबा बर्फानी का रूप लुभा रहा है।
Bholenath के भक्त तैयारी में हैं पवित्र गुफा में महादेव का महारूप देखने के लिए, लेकिन अमरनाथ के इस अलौकिक रूप के दर्शन करना इतना आसान नहीं। बाबा अमरनाथ की गुफा तक जाने के दो रास्ते हैं। सबसे पुराना रास्ता है जम्मू कश्मीर से पहलगाम होते हुए। जम्मू से करीब तीन सौ पंद्रह किलोमीटर और श्रीनगर से छियानवे किलोमीटर दूर है पहलगाम।
भगवान शिव ने कहा कि लेकिन ये कथा वहां पे कही जाएगी आपसे जहां तुम्हारे और हमारे बिना और कोई ना हो। तो उस कथा के रूप में हम कहते हैं कि जब जिसे आज आप पहलगाम कहते हैं, वहां जाकर के शिव ने नंदी को विश्राम के लिए कहा तुम यहां रहो और प्रहरी रहो, गार्ड करो, कोई और ना आए। तो प्रहरी रहने से पहरवा जिसको कहते हैं हिंदी में, प्रहरी ग्राम, प्रहरी ग्राम ही पहलगाम होता है। ये बेलगाम वेलगाम कुछ नहीं है, ये प्रहरी ग्राम है, वहां से पहलगाम।
पहलगाम से सोलह किलोमीटर दूर है चंदनवाड़ी। मान्यता है कि इसी जगह भगवान शिव ने अपनी जटा से चंद्रमा को अलग किया था, जिससे इस जगह का नाम चंदनवाड़ी पड़ गया। चंदनवाड़ी के बाद अगले पड़ाव पिस्सू टॉप तक चढ़ाई और मुश्किल हो जाती है। मान्यता है कि भोलेनाथ के पहले दर्शन को लेकर यहीं पर देवासुर संग्राम हुआ था। तब भगवान शिव के आशीर्वाद से देवताओं को जीत मिली थी। उस युद्ध में इतनी बड़ी संख्या में असुर मारे गए थे कि उनके शवों के अंबार से पूरा पर्वत खड़ा हो गया था। पिस्सू टॉप के बाद यात्रा में अगला पड़ाव है शेषनाग। मान्यता है कि यहां महादेव ने अपने गले के हार शेषनाग को छोड़ दिया था।
एक जगह पे अपने जो नाग हैं उनके शेष नाग, तुम यहां पर रुको, आगे किसी को मत आने दो। इस तरह करते करते इनकी अपनी सिंबॉलिक कथाएं हैं, इनका इंटेंशन और इसका मोटिव अलग है। पंचतरणी में भगवान शिव ने आ, आप अपने पंच तत्वों से अपने को अलग किया। ये पंच तत्व भी मेरे साथ नहीं होने चाहिए। और आगे जैसे आप चलिए महागुनस एक आता है तीर्थ, यानी गणेश जी को कहा तुम यहां रुको, आगे किसी को मत आने दो।
Baltal के रास्ते अमरनाथ यात्रा सिर्फ एक दिन में पूरी हो जाती है, लेकिन बालटाल का रास्ता जितना छोटा है उतना ही मुश्किल। पहाड़ पर सीधी चढ़ाई चढ़कर इस रास्ते बाबा बर्फानी तक वही पहुंच सकता है जो शारीरिक रूप से पूरी तरह फिट हो। अमरनाथ गुफा तक पहुंचने के रास्ते में हर कदम पर बाबा के चमत्कार की अनोखी कहानियां बिखरी पड़ी हैं।
अमरेश्वर महात्म्य है, हर तीर्थ का अपना महात्म्य होता है। उसमें यह भी कहा कि भृगु ऋषि ने सबसे पहले ये देखा कि यहाँ शिव आ, बनते हैं उसके हिम से, तो वो जग जाहिर कर दी। तो इस तरह कई कहानियां हैं। तो ये बहुत प्राचीन कथा है और कथा का महत्व इसलिए है कि इस कथा को जानने से हम सृष्टि के रहस्य को जान सकते हैं।
उनमें से एक कहानी है दो कबूतरों की, जो भगवान शिव के वरदान से अमर हो गए और आज भी अमरनाथ धाम पर विराजते हैं।
हाँ, भगवान शिव और पार्वती ने इंश्योर किया कि यहाँ कोई ना हो, इसलिए कालाग्नि भैरव को उत्पन्न किया। कालाग्नि भैरव से कहा कि ये सारा एरिया जो है दाएं बाएं, इसको पूरी तरह से निर्जीव कर दो, यानी अग्नि के प्रताप से कोई कीड़ा मकोड़ा तक न रहे। ऐसे में कथा है कि वहां कबूतरों के दो अंडे उनके आसन के नीचे छिपे रहे, जो कालांतर में उन्हें कहा कथा सुन ली और कथा सुनी और वो कबूतर का जोड़ा जो है ना, ये कथा है कि वो दो जोड़े उन्होंने कथा सुनी और आज तक वो अमर कथा जाने हुए हैं।
कितनी ही मुसीबतें सहने के बाद हर साल हजारों श्रद्धालु बाबा बर्फानी के दर्शन करते हैं। इस यात्रा का अपना आनंद है। करीब चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर बनी अमरनाथ गुफा में हर साल बाबा बर्फानी दर्शन देने आते हैं। हर बार शिवलिंग का आकार अलग होता है। जितना भव्य रूप उतनी ही बड़ी महिमा है बाबा बर्फानी की। कहते हैं जिसने एक बार महादेव के इस दुर्लभ और प्राकृतिक शिवलिंग के दर्शन कर लिए, उसकी हर कामना पूरी हो जाती है। जम्मू से सुनील जी भट्ट के साथ bureau report, good news today.
हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही, लेकिन बाकी तमाम अच्छी खबरों के लिए आप देखते रहिए good news today.